हेलो दोस्तों आप सबने देखा होगा कि अगर हम हेल्दी लाइफ और हेल्दी वेट के लिए कोई भी इंटरनेट या तो ट्रेंडिंग डायट प्लान फॉलो लंबे समय तक नहीं कर पाते हैं क्योंकि उसके अंदर कई सारे रिस्ट्रिक्शन्स होते हैं जो मैं सोचल लाइफ में लंबे समय तक सैट नहीं हो पाता है और दूसरा रिजन्स कि हम अगर डायट प्लान फॉलो कर भी ले मगर हम देखते हैं कि हमारे फ्रेंड्स या तो आसपास के लोग हमसे ज़्यादा खाने के बाद भी हेल्दी वेट मेंटेन करते हैं और हम कन्फिज हो जाता है और उससे ज़्यादा घर पे ही देख लेते है कि कुछ लोगों के घर में सेम फूर्ड, सेम डायट लेने के बाद भी कोई हेल्दी वेट मेंटेन करता है या तो कोई ओबेज हो जाता है वही सेम खाने के बाद भी तो मित्रों हम आल्वेस कन्फ्युज रहते हैं कि हम करे तो क्या करे कौन सा ढायप्लांट फॉलोकरे किशको 500 करे और उसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह हैं की इंटरनेट्ड़ पे बहु Time इंफॉर्मेसंस आफैलेबल हैंuciones और सबसे जयादा रॉंग इंफ्रमेसंस वे के लिए आपके साथ एक सीरीज लेके आया मैंने कुछ समय पहले ही इसी सेम टॉपिक पे यूटूब पे वीडियो पॉब्लीज किये हुए है अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आप देख सकते हैं आप हमारे साथ नई सीरीज के सारे वीडियो देखने के लिए और अपडेट रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले और पास मेरा बेल आइकन प्रेस करना भी ना पूले उसकी वज़े से आपको नौटिफिकेस मिलती रहेंगी हमारे अगले वाले और सारे वीडियो के लिए और मित्रो मैं आप सबका बहुत पड़ा सुक्रियादा करता हूँ कि आप सबके प्यार की वज़े से हमारे इस चैनल के सारे वीडियो को आपने अभी तब मोर देन 3.5 लैक्स मिनिट्स वाच किये है तो स्टार्ट करें आज का वीडियो डीन डायेट क्या है और वो कैसे काम करता है उसकी पूरी जाहनकारी मैं पूरी वीडियो सीरीज में आपको कर दूगा मैं हूँ आपका डॉक्टर रुसेके स्रीविरी और मैं परसनलाइज टेनर के साथ निट्रजनोमिक कंसल्टन और मेटाबोलिक एक्सपर्ट के तौर पे एहमदाबाद में प्रक्टिस करता हूँ आज तक मेरे पास 1500 सुभी ज्यादा और 10 से ज्यादा कंट्री के लोगों को हेल्धी वेट करने में मदद किया है और साथ में कई लोगों के हेल्धी इस्यूस को भी कुछ हद तक सॉल करने का भी प्रयास किया है आप सबने कभी ना कभी DNA डायेट या तो जिनेटिक डायेट प्लान सुनाओंगा और कनफ्यूस भी होंगे कि नया क्या है आपने दिखाऊगा कि बहुत सारे सेल्विटी अपना वेट थोड़े ही समय के अंदर बढ़ा भी देते हैं और थोड़े समय के अंदर कम भी कर देते हैं वो सब कैसे होता है इतना जल्दी और फास कैसे मिलता है और हम एक या दो किलो के लिए कितनी मैनत करते हैं तो DNA डायट सिंपल सब्द में बताऊं तो आपके अपने DNA यानी जीन्स पे अधारिद डायट प्लान जो हर एक परसंस के लिए परस्नलाइज और कस्टमाइज डायट प्लान होता है तो यह DNA क्या है और उसका साइंस क्या है वो कैसे काम करता है यह पूरी जान करें दूंगा फ्रेंड्स मगर इस वीडियो को अंत्य तक देखना न बुले और इस वीडियो को बिना स्कीप किये देखिएगा DNA उसका सिंपल मतलब यानि हमारी बॉरी के औल कैसे होंगे उसकी भासा होती है यानि कोई भी बच्चा लड़का होगा या तो लड़की वह भी हमारे DNA पर आधारित होता है DNA आपके बॉरी को कैसे काम करना है उसकी नियम जीन्स को देता है जो कि वह एक DNA का भाग है और जीन्स उसी इंस्ट्रेक्शन को प्रोटीन और एंजैम्स बनाने में मदद करता है चो सरी के कई सारे फंक्सन को काम करने में मदद करता है और यहां पर हम न्यूटिसंस के लिए बात करते हैं तो हमारे चिनेटिक्स में जीन्स की भूमिका बहुत बड़ी है चो बताता है कि हमको क्या खाना चाहिए और हम इसे क्यों पसंद करते हैं और उसके इसाब से हमारे टेस्ट के रिसप्सस डिफरन्ट टेस्ट को रिस्पॉंड करते हैं आपने देखा होगा कि कुछ लोगों को कट्ठा काना या तो कुछ लोगों को मीठा काना या तो किसी को तीखा काना पसंद होता है वैसे ही जीन्स हमारे सरीर में food का metabolism कैसा होगा वो भी decide करता है और उसके जरीए हमको पता चलता है कि कौन सा foods हमारे लिए सही है या तो कौन सा सही नहीं है और थोड़ा डिटर्स में बताता हूं हमारे सरी में 20,000 से भी ज्यादा जीन्स होते हैं और हर एक जीन्स हमारे बॉड़ी में होते हुए हर एक functions के लिए guide करता है भले वो diet हो, sleep हो, exercise हो या तो कोई भी disease हो और आपको मालूब होगा कि बॉड़ी के हर एक functions को काम के लिए fuel की जुरुत होती है और वो हमारे nutrition यानि food में से मिलता है बॉड़ी मेरा हर एक जीन्स हमारे बॉड़ी के functions या तो food के metabolism को उसके environmental के हिसाब से regulate करता है कुछ foods हमारे जीन्स के लिए सही होता है यानि अच्छा काम करता है या तो कुछ foods हमारे जीन्स के लिए सही ना होने की वज़ा से उसका reactions body lifestyle disease के तोरपे दिखता है तो कौनसे foods आपके जीन्स के लिए सही है या तो नहीं है वो आपको genetic testing के त्रूँ पता चलता है और वो आपके food के blueprint तयार करता है तो DNA based diet एक ऐसा diet plan है जो आपके अपने DNA के हिसाब से बनाया जाता है जो आपके future health और healthy life के लिए बेहत जरूरी होता है आप सोच में पड़े होंगे कि क्या DNA diet को साइंस पे आधारित है या तो सिर्फ हवा में चलता है तो नहीं यह एक Neutrogenomic Science पे आधारित है और यह science आपको कैसे मदद करता है इस DNA based diet की जहनकरी के लिए उसके लिए बात करता है तो Neutrogenomic Science आपको बताता है कि हर एक persons का food उसके genes को कैसे प्रभावित करता है उसके साथ वो persons की lifestyle के हिसाब से future में कौन सी बीमारी होने के chances होंगे उसकी भी अनुमान लगाई जा सकती है और इसी study के सारे हम personalized diet भी recommended कर सकते हैं मगर मित्रों यह science other diet के लिए आपको DNA test करवाना अनिवार्या है तो मित्रों यह DNA test कराके diet plan क्यों करना चाहिए और उसका क्या फाइदा हो सकता है उसकी जानकारी मैं अगले आने वाले वीडियो में बता दूगा तब तक आप हमें follow करना ना भुले और कोई भी query हो तो आप comment box में लिख सकते हैं मैं आपकी query का answer करने का प्रयास करूगा धन्यवाद